नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों। शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। बढ़ते पहले डिफेंस अपडेट की तरफ, जो कि भारत के Su-30 MKI को अपग्रेड करने को लेकर आ रही है। दोस्तों, भारतीय वायुसेना अपने 150 यानी कि 150 Sukhoi 30 MKI fighter jets को मल्टीफेज डीप अपग्रेड करना चाह रही है और इसके लिए भारतीय वायुसेना को रशिया के अधिकारियों की तरफ से मंजूरी का इंतजार है। दरअसल इस प्रोग्राम में देरी इस वजह से भी हो रही है कि रशिया के अधिकारी भारत नहीं आ पा रहे हैं। और दोस्तों, इस अपग्रेडेशन की सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इस फाइटर जेट पर भारतीय सिस्टमों को अपग्रेड किया जाएगा, लेकिन बिना रशिया की अनुमति के बिना ऐसा नहीं किया जा सकता, क्योंकि रशिया इसका ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर है। ताकि भविष्य में भारत और रशिया के बीच में कोई डिस्प्यूट ना हो, इसीलिए उनकी मंजूरी लेना यहाँ पर जरूरी हो जाती है। दरअसल सुखोई 30 MKI aircraft में कई न्यू मिशन एवियोनिक्स लगाए जाएंगे, जिसमें कि उत्तम electronically scan multi role radar, upgraded RAM 1700A radar altimeter, flight data transfer unit और new generation health and use monitoring system इसमें शामिल है। यही नहीं, इसके अलावा जो और अपग्रेड्स इसमें किए जाने हैं उसमें VOR/ILS, इसके अलावा एक modified Safran oblique Sagem Sigma 95 ring laser gyro based navigation system, जिसमें कि नाविक GPS navigation receiver भी लगा हुआ है। इसके अलावा GPS splitter और एक नया इंफ्रारेड सर्च शामिल है। और इसीलिए इस पूरे अपग्रेडेशन प्रोसेस पर भारत रशिया के अधिकारियों पर निर्भर है और उनसे अप्रूवल का वेट कर रहा है। दरअसल सुखोई 30 MKI विमान के पूरे जीवन चक्र में एक बेहतर अपग्रेडेशन प्रक्रिया चलती रहे और ये जो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर है यानी कि रशिया, उनका भी लगातार सपोर्ट मिलता रहे, इसीलिए ये अप्रूवल रशिया की तरफ से मिलना बेहद जरूरी हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, अभी कुछ खबरें ये आ रही हैं कि भारत और फ्रांस को प्रोडक्शन की बजाय अब को डेवलपमेंट पर काम करेंगे, जिसका लक्ष्य ये है कि दोनों देशों के बीच में एक मजबूत और अधिक फायदेमंद साझेदारी को बढ़ावा मिल सके और टेक्नोलॉजी, इनोवेशन और मानव संसाधनों में अपनी अपनी ताकत का लाभ उठाकर भारत और फ्रांस का लक्ष्य एक साझा लक्ष्य को प्राप्त करने की ओर होगा और दोनों की अर्थव्यवस्थाओं को इससे सपोर्ट भी मिलेगा। हालांकि भारत और फ्रांस कई क्षेत्रों में एक दूसरे के साथ मिलकर काम कर रहे हैं, लेकिन ये जो को डेवलपमेंट प्रोसेस है वो बेहद जरूरी इसलिए हो जाता है क्योंकि जहां एक देश एक विशेष उत्पाद या फिर किसी प्रणाली का उत्पादन करता है, जबकि दूसरा देश वित्तीय सहायता या फिर विनिर्माण क्षमताएं प्रदान करता है। और इस को डेवलपमेंट में जॉइंट रिसर्च होती है, यानी कि संयुक्त अनुसंधान, विकास और प्रोडक्शन शामिल होता है। और दोस्तों, इस तरीके के सह विकास यानी कि को डेवलपमेंट से भारत और फ्रांस दोनों को कई तरीके के फायदे मिलेंगे, जिसमें कि दोनों देशों के बीच कौशल और ज्ञान के आदान प्रदान का अवसर बढ़ेगा। और इस तरीके के सहयोग से दोस्तों एडवांस टेक्नोलॉजी और मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के ट्रांसफर की सुविधा मिलती है।
बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, अमेरिका का विचार है कि वो भारत में अपने नौसैनिक जहाजों की रीसप्लाई और मेंटेनेंस के लिए एक सेंटर खोलेगा और बाकायदा अमेरिका ने अपने जहाजों और विमानों की रीसप्लाई, मेंटेनेंस और रखरखाव के लिए जो जरूरी बुनियादी ढांचा है उसके विकास में भारत का समर्थन करने का वादा किया है। दरअसल अमेरिका चाहता है कि इंडो पैसिफिक क्षेत्र में अन्य भागीदारों के साथ साथ भारत में भी एक लॉजिस्टिक हब स्थापित किया जा सके। और मैं आपको बता दूं कि अमेरिकी नौसेना ने चेन्नई के पास लार्सन एंड टुब्रो सहित भारतीय शिपयार्ड के साथ जहाज मरम्मत समझौतों पर भी हस्ताक्षर करने की प्रक्रिया शुरू की है। अब आपको ये लग रहा होगा कि ऐसा करके भारत को क्या फायदा मिलेगा। दरअसल दोस्तों, सबसे बड़ी बात यह है कि इस वक्त चाइना को काउंटर करने के लिए अमेरिका की नौसेना लगातार इस क्षेत्र में मौजूद रहती है और वर्तमान में जापान और सिंगापुर एशिया में अमेरिका के लिए प्रमुख नौसैनिक केंद्रों के रूप में काम कर रहे हैं। लेकिन भारत के शामिल होने से हिंद महासागर क्षेत्र में इसकी क्षमताओं में काफी विस्तार भी हो जाएगा। अगर दोस्तों भारत में रखरखाव, मरम्मत और लॉजिस्टिक हब बनता है तो इससे चीन की बढ़ती हुई जो चुनौती है उससे भी निपटा जा सकता है, क्योंकि चाइना जहाजों और पनडुब्बियों की सबसे बड़ी संख्या होने का दावा करता है और अमेरिका इस क्षेत्र में अगर अपनी उपस्थिति और ऑपरेशनल क्षमता को बढ़ाने में विफल हुआ तो अमेरिका को भी चीन से पिछड़ने और अपनी निवारक क्षमताओं से समझौता करना पड़ेगा और ये उसके लिए एक बहुत बड़ा जोखिम भी है, क्योंकि दोस्तों इंडो पैसिफिक क्षेत्र काफी बड़ा है, इसके विशाल जल विस्तार से कई तरीके की चुनौतियां सामने आती है और इस तरीके के सेंटर बन जाने से अमेरिका को यहां पर चीन से निपटने में भी एक बड़ी मदद मिलेगी। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, पूर्वी लद्दाख में चाइना के साथ जिस तरीके का गतिरोध अभी भी चल रहा है उसे देखते हुए भारतीय नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरिकुमार जी ने कहा कि दो लीज वाले प्रीडेटर ड्रोन के साथ P-8I निगरानी विमान 2020 से लद्दाख में काफी महत्वपूर्ण साबित हुए हैं और अब ये जब देश में पहुंचने लगेंगे तो इनकी क्षमताओं में और सुधार होगा। साथ ही आर हरिकुमार जी ने कहा कि प्रीडेटर सेंसर्स काफी अत्याधुनिक है, वो काफी अच्छे तरीके से पहचान कर सकते हैं और खुफिया प्रयास भी प्रदान करते हैं। इसीलिए मैं कहना चाहूंगा कि कोई भी संपत्ति सिर्फ किसी एक सेवा की नहीं होती, ये एक राष्ट्रीय संपत्ति है और हमें इसका उपयोग वहां करना चाहिए जहां सर्वोत्तम और श्रेष्ठ परिणाम ये दे सके ताकि देश को फायदा हो। दरअसल भारत 31 प्रीडेटर ड्रोन्स को शामिल करने की योजना बना रहा है और इनके शामिल हो जाने से भारत की निगरानी क्षमता निश्चित रूप से बढ़ जाएगी। यही नहीं, उन्होंने आगे बताया कि 31 में से लगभग 16 प्रीडेटर्स ड्रोन मुख्य रूप से सीमावर्ती क्षेत्रों में भूमि क्षेत्र के लिए होंगे। साथ ही साथ उन्होंने बताया कि जब सेंसर्स अत्याधुनिक होंगे तो वास्तविक समय और लगभग सातों दिन 24 घंटे निगरानी प्रदान करने में सक्षम होंगे। तो ये निश्चित रूप से हमारे प्रयास को बढ़ाता है और युद्ध क्षेत्र में जागरूकता को यानी कि अवेयरनेस को और पारदर्शी बनाता है। एडमिरल आर हरिकुमार ने आगे बताया कि P-8I का उपयोग यहाँ सेना और वायुसेना की टीमों के साथ किया गया है और हमें इससे काफी फायदे हुए। लद्दाख के बारे में जानकारी देते हुए आर हरिकुमार जी ने बताया कि नौसेना में फिलहाल लद्दाख से केवल 7 लोग हैं, लेकिन वे चाहते हैं कि कम से कम 700 लोग शामिल हों। भारतीय नौसेना ने इस क्षेत्र में अधिक से अधिक लोगों को भारतीय नौसेना में शामिल करने के लिए केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में एक आउटरीच प्रोग्राम शुरू किया है, जिसके लिए नौसेना प्रमुख 14 घंटे की सड़क यात्रा के बाद यहां पहुंचे।
चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, वॉरशिप डिजाइन ब्यूरो और Mazagon dock ship builder limited ने स्वदेशी डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन के डिजाइन पर काम करना शुरू कर दिया है, जो कि प्रोजेक्ट 76 के तहत है। बता दें कि 2025 के अंत में ये डिजाइन चरण पूरा हो जाएगा और इसके बाद टेस्टिंग और ऑप्टिमाइजेशन का काम शुरू होगा और इस तरीके से इन पनडुब्बियों के निर्माण का रास्ता 2028 तक साफ होगा। इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य भारतीय टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देना है, जिसमें कि खासकर कि भारत निर्मित weapon control system, air independent propulsion system, lithium ion batteries और सेंसर्स को शामिल किया जाएगा। कहा यह जा रहा है कि फर्स्ट फेज यानी कि पहले चरण के दौरान 6 next generation diesel electric submarines बनेंगी और दूसरे चरण में बाकी की पनडुब्बियों को तैयार किया जाएगा और साथ ही साथ इनकी क्षमताओं को भी बढ़ाया जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, साउथ कोरिया की हनवा डिफेंस ने कहा है कि वे भारतीय सेना के FICV project में शामिल होंगे और उन्होंने अपना K21 Redback advance next generation infantry fighting vehicle को तकनीकी हस्तांतरण यानी कि ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के साथ भारत को ऑफर किया है, ताकि भारत में लोकल यानी कि स्थानीय स्तर पर इनकी मैन्युफैक्चरिंग हो सके, जिसे कि वो L&T के साथ तैयार करेंगे। यही नहीं, इसके अलावा हनवा एरोस्पेस ने भी कहा है कि वो इंडियन आर्मी के लाइट टैंक प्रोग्राम में भी हिस्सा लेंगे, जिसमें कि उन्होंने अपना K21 light tank का ऑफर किया है। दरअसल K21 light infantry fighting vehicle K21 की बॉडी पर आधारित है और समान प्लेटफॉर्म के होने से ये एक बेहतर और कॉस्ट इफेक्टिव ऑफर होगा भारतीय सेना के लिए। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारतीय वायुसेना और इंडियन डिफेंस स्टार्टअप साथ में मिलकर काम कर रहे हैं, जिसके तहत एक ऑटोमेटेड इंस्पेक्शन ड्रोन को तैयार किया जा सके, जो कि एडवांस एनालिसिस एल्गोरिथम के साथ होगा। इन्हें इस तरीके से डिजाइन किया जाएगा जो कि जो ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट और फाइटर जेट्स हैं, ये उनके छोटे छोटे डैमेजेस का पता लगा सके और ये 1 मिलीमीटर से भी छोटे डैमेज की इमेज यानी कि फोटो लेने में सक्षम होंगे, जिससे कि जरूरी रिपेयरिंग में बेहतर तरीके से मदद मिलेगी। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, श्रीलंका के राष्ट्रपति रनिल विक्रमासिंघे ने एक बड़ी बात कही है। उन्होंने बिस्मेटक को पर्यटन के लिहाज से एक सीमा मुक्त क्षेत्र बनाने का सुझाव दिया है, यानी कि बॉर्डरलेस क्षेत्र बनाने का सुझाव दिया है। दरअसल बिस्मेटक में भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड, नेपाल और भूटान शामिल है। यही उन्होंने कहा कि श्रीलंका को दिवालियापन का सामना करना पड़ा और जब हम इससे बाहर निकल रहे हैं तो ऋण की पुनर्गठन प्रक्रिया हो रही है। साथ ही उन्होंने कहा कि व्यापार संतुलन हमारे पक्ष में अभी नहीं है। दरअसल दोस्तों, श्रीलंका के राष्ट्रपति रनिल विक्रमासिंघे ने जो बात कही है कि बॉर्डरलेस टूरिज्म होना चाहिए इस रीजन में, लेकिन अभी हाल की घटना में आपने देखा होगा कि किस तरीके से एक पाकिस्तानी महिला प्यार के चक्कर में फंसकर दुबई और फिर नेपाल के रास्ते भारत पहुंच गई। दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट है और मैं इस बारे में पहले बात नहीं करना चाह रहा था, लेकिन अभी दोस्तों कुछ दिनों पहले मैं नेपाल भी गया था, तो उस दौरान देखा था कि चेकिंग आम लोगों की तरह होती है, जिसमें कि कुछ कोई पूछता नहीं है, ना आधार कार्ड देखे जाते हैं और ना ही आपसे पूछा जाता है कुछ, केवल आपका सामान चेक किया जाता है। और जिस तरीके से महिला भारत के अंदर घुसी, ना जाने दोस्तों यहाँ पर एक बहुत बड़ी बात है, कितने लोग, हो सकता है उनमें आतंकवादी भी हो, भारत में इस तरीके से घुसे हों। इवन दोस्तों चाइना के जो स्पाइस होते हैं वो भी शायद इसी रास्ते इसी तरीके से भारत में घुस गए हों। भारत और नेपाल के बीच में वीज़ा की कोई व्यवस्था नहीं है, इसीलिए ये बहुत बड़ा खतरा भारत के लिए आगे बन सकता है, क्योंकि ये कोई छोटा मोटा मामला नहीं है। क्योंकि नेपाल इस वक्त सबसे ज़्यादा सुरक्षित जगह बन चुका है उन धूर्त लोगों के लिए जो कि भारत में अव्यवस्था फैलाना चाहते हैं, जिसमें कि पाकिस्तान का नाम भी मैं लूंगा और चाइना का भी। तो ये रोनिल विक्रमासिंघे जिस तरीके की बात कर रहे हैं वो यहाँ पर सार्थक नहीं हो सकती है। तो ऐसे में दोस्तों मैं गृह मंत्रालय से अपील करना चाहूंगा कि जो हमारी SSB वहां पर तैनात है उन्हें पूरी अथॉरिटी दी जाए, बाकायदा जो आइडेंटिटी है उसे चेक किया जाए, कंफर्म किया जाए, तभी उनकी एंट्री कराई जाए, अन्यथा ये बहुत बड़ी चुनौती आने वाले समय में बन जाएगी दोस्तों। मजाक नहीं है ये बहुत बड़ा थ्रेट है जिस तरीके से इस महिला ने ये करतूत करके दिखाई है, और इस तरीके का मैसेज दुनिया के सामने बहुत गलत इमेज हमारी पेश कर रहा है। आपको क्या लगता है इस बारे में, मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा कि क्या इलाज अब हमें करना चाहिए। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों अमेरिका अपने पीडिएटर ड्रोन पर काफी गर्व करता है और यूक्रेन की जंग में रूस की सेना के खिलाफ अब ये ड्रोन पूरी तरीके से फेल साबित रहा। कुछ रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि इस ड्रोन को जंग में रूस की सेना के सामने काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। यही नहीं, यहां तक भी दावा किया जा रहा है कि यूक्रेन की सेना की तरफ से यूज हो रहे यानी कि इस्तेमाल किए जा रहे पीडिएटर ड्रोन और पश्चिमी देशों के कुछ और ड्रोन को रूस के इलेक्ट्रॉनिक जैमर ने बार बार विफल कर दिया। रूस के इलेक्ट्रॉनिक सिक्योरिटी सिस्टमों ने हजारों पश्चिमी ड्रोन्स को ढेर कर दिया है, जिसमें पीडिएटर ड्रोन भी शामिल है। और यही ड्रोन दोस्तों हम भी खरीद रहे हैं। दरअसल रशिया ने दोस्तों अपनी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर क्षमताओं को काफी बढ़ाया है। कुछ रिपोर्ट्स में यह भी कहा जा रहा है कि रूसी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट ने सैटेलाइट ड्रोन कम्युनिकेशन और सैटेलाइट नेविगेशन सिग्नल तक को भी ब्लॉक कर दिया। इसके अलावा कई तरीके के उपकरणों का उपयोग करके यूक्रेन की सैन्य गतिविधियों में भी बाधा डाल दी। दरअसल रशिया का जो ग्लोनास जीपीएस नेविगेशन सिस्टम है वो कुछ ऐसे सिग्नल भेजता है जो जीपीएस के बराबर होते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। पाकिस्तान और चीन का सीपेक, जिसे कि 10 साल पूरे हो चुके हैं, ऐसे में पाकिस्तानी प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने इसकी जमकर तारीफें की। यही नहीं, उन्होंने भारत को भी न्योता तक दे डाला था कि वो इसमें शामिल होकर इसका फायदा उठाए। लेकिन कुछ रिपोर्ट सामने आई है जो ये बताती है कि कंगाल देश में 25 अरब डॉलर तक उड़ा देने वाले चीन का दिवाला निकल चुका है। जहां पाकिस्तान की कंगाल सरकार सीपेक परियोजना का पैसा नहीं दे पा रही, तो वहीं जो बलूच लिबरेशन आर्मी है वो चीनी नागरिकों पर हमले कर रही है। वहीं अमेरिका की एक रिपोर्ट सामने आई है जिसमें कहा गया है कि आतंकी हमलों और कर्ज की अदायगी में चीन और पाकिस्तान का मतभेद बढ़ चुका है, जिसकी वजह से सीपेक परियोजना अधर में लटक चुकी है। चीन का इरादा है कि पाकिस्तान के रास्ते वो सीधे हिंद महासागर तक प्रवेश करे, लेकिन ये निवेश अब उसकी गले की हड्डी बन चुका है। हालांकि चाइना ने भारी भरकम निवेश करके पाकिस्तान में ग्वादर पोर्ट तक रास्ता बनाया, बिजली व्यवस्था को बेहतर किया, और चीन का इरादा साल 2030 तक 62 अरब डॉलर के निवेश का है। भले ही चाइना भी दुनिया के सामने इसकी सफलता का दावा कर रहा है ताकि उसकी बेइज्जती ना हो, लेकिन जिस तरीके के हाल पाकिस्तान के अंदर हो रखे हैं सीपैक को लेकर, उसे भी चाइना अच्छे तरीके से जानता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, अजरबैजान अब पाकिस्तान से JF-17 लड़ाकू विमान खरीदने की योजना बना रहा है। अभी हाल ही में अजरबैजान के प्रतिनिधिमंडल ने पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स का दौरा किया और इस यात्रा का उद्देश्य JF-17 block 3 लड़ाकू विमान के बारे में जानकारी प्राप्त करना था। दरअसल 2011 से ही JF-17 की खरीद पर अजरबैजान और पाकिस्तान के बीच बातचीत चल रही थी। अब कहा जा रहा है कि इसे अंतिम रूप दिया जा सकता है। चाइना और पाकिस्तान के द्वारा तैयार किए गए JF-17 thunder RD-33 engine से लैस है, जो कि रशियन मूल का है। इसीलिए अजरबैजान को JF-17 के निर्यात के लिए रशिया से मंजूरी लेनी पड़ेगी। हालांकि ध्यान देने वाली बात यह है कि चीन भविष्य में RD-33 को बदलने के लिए एक स्वदेशी इंजन को भी तैयार कर रहा है। दरअसल अजरबैजान MiG-35 और Su-35 जैसे रूसी विमानों पर भी विचार कर रहा है और ये जो रूसी जेट्स हैं वो JF-17 की तुलना में अधिक रेंज और हथियार ले जाने की क्षमता इनके अंदर मौजूद है। लेकिन चीन पाकिस्तान का बना ये विमान जो कि सिंगल इंजन कॉन्फ़िगरेशन के साथ है, वो एक लागत प्रभावी है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारत और फ्रांस इस वर्ष अपनी रणनीतिक साझेदारी की 25वीं वर्षगांठ मना रहे हैं। दोनों देशों की सेनाएं संयुक्त अभ्यास में हिस्सा ले रही हैं। भारतीय सशस्त्र बलों की 259 सदस्यीय त्रिसेवा टुकड़ी 14 जुलाई को पेरिस के चैम्प्स एलिसिस में अपने फ्रांसीसी समकक्षों के साथ मार्च करेगी। भारतीय वायुसेना के राफेल लड़ाकू विमान भी परेड में हिस्सा लेंगे। दरअसल भारतीय सेना की टुकड़ी में 77 मार्चिंग कर्मी और बैंड के 38 सदस्य शामिल होंगे, जिसका नेतृत्व कैप्टन अमन जगताप करेंगे। नौसेना और वायुसेना की टुकड़ियों का नेतृत्व कमांडर व्रत बघेल और स्क्वाड्रन लीडर सिंधु रेड्डी कर रही हैं। सेना की टुकड़ी का प्रतिनिधिमंडल पंजाब रेजिमेंट के द्वारा किया जाता है, जो कि भारतीय सेना की सबसे पुरानी रेजिमेंटों में एक है। साथ ही साथ राजपूताना राइफल्स रेजिमेंट बैंड भी साथ आया है। तो फिलहाल ये थे अभी तक के टॉप Defense Updates. वीडियो के सामने कोई प्रश्न, जवाब, आपको कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूं नए वीडियो के साथ, चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।